सन्मान्यस्री अमिश्जाजी को चन्नम्मा रायन दर्थी से स्वागत करके सबाको संबोधित करने को विनंती करता हूं तो मेल्लर जोरा दा चपाले वंदिके आदुनी का भारत दा गट्टी मनुश्णागी वत्तु संबोधिस्तकंदा अमिश्जाजी अवरू मेरे साथ बोलिये भारत मता की अरे वही क्या होगा कित्तुर वालों की आवाज को ऐसी आवाज नहीं चलती कित्तुर तो वीर भुमी है जिसने देश भर को आजादी का संकल्प दिया मेरे साथ दोनों हाथ उठाईए उठाईए दोनों हाथ और दोनों हाथ का मूटी भींच कर प्रचन्द वाद से बोलिये भारत मता की भारत मता की भारत मता की मंच पर उपस्तित श्रीमान बसवराज बहुंबाई जी आज बसवराज जी का जन्मदी ने सभी लोग ताली बजा कर उनको अभिनंदन दिजिये भाई भारतिय जन्ता पार्टी के वरिष्ट नेता और पूर्व मुख्य मंत्री श्री बीएस येदु रप्पा जी भारतिय जन्ता पार्टी के प्रदेश अध्यक्स श्री नलिन कुमार कटिल जी हमारे कैंद्रिय मंत्री स्री प्रहला जोसी जी स्री मती मंगला अंगडी जी सांसत बेलगाउ के श्री गोविन कार्जोल जी स्री मती ससी कला जोले जी स्री लक्षमन सौधी जी मंच पर उपस्तित जीले और प्रदेश के सभी विदायक संगठन के सभी सन्मानिय पदाधिकारी और आज दो गंटा लेट होने के बावजूद इतनी विराट संख्या में आए हुए प्यारे भाईयो बेहनों माता हो और मेरे जिगर के टुकडे जैसे युवा मित्रो मित्रो सबसे पहले मैं देवी ये लम्मा के चरणों में प्रणाम करकर मेरी बात की सुरुवात करना चाहता हूँ जब मैं कित्तुर विदान सबाक्षेत्र में आया हूँ तब महान क्रांतिकारी आजादी जिनके रक्त के कण कण में थी इत्चिन्नम्मा राणी को भी प्रणाम करकर मैं आगे की बात करना चाहता हूँ यहाँ पर जगत जोती बसवन्ना को प्रणाम करता हूँ मैं यहाँ पर स्थीत सीव योगेश्वर सादू संस्तान मट स्री कला मट, स्री सिद्ध रामेश्वर मट, स्री सिद्ध रूड मट इस सभी मठों को भी प्रणाम करता हूँ और साथ में जन योगास्रम के स्रिसिद्देश और स्वामी जी को भी स्मरण करकर मैं उनको प्रणाम करकर बात करना चाहता हूँ मित्रो आज कित्तूर की ये भूमी कोई भी व्यक्ति यहां आता है तो रानी चिन्नम्मा की वीर दहाड को कैसे भूल सकता है और करनाटक के अंदर रानी चिन्नम्मा हो याने एक क्रांती वीरों ने बहुत सारे युद्दों के अंदर अपना बलिदान दिया था यहां पर वीर सावर करकर के साथी अलूर वेंकट राव को भी मैं जरूर याद करना चाहता हूँ करनाटक कुल पुरोहित अलूर वेंकट राव ने वीर सावर कर को बहुत बहुत प्रकार की मददे की थी मैं भी हमारे मुख्यमंत्री जी को भी साधुवाद देना चाहता हूँ कि नोंने विदान सबा में वीर सावर कर का चीत्र लगा कर सावर कर जी को पूरे करनाटक की और से स्रद्धान जली देने का काम किया मित्रो आज मैं विजय संकल प्यात्रा में इसकी बेलगाओं में सुरुवात करने आया हूँ तब मैं आपको ये बताने आया हूँ कि विजय संकल प्यात्रा आने वाले चुनाओं में भारतिय जनता पार्टी के प्रचार अभ्यान का सुरुवात करना तक की जनता ने अप्रेल मैं में ये तई करना है कि अगरे पाँच साल तक एक करना तक की बात दोर किसके हाथ में रही एक और ये दो परिवारवधी पार्टियां कॉंग्रेस पार्टी और जेडी एस और दूसरी और मोदी जी के नेत्रुत में भारत को दुनिया में सर्वप्रथम ले जाने के लिए प्रयास करने वाली राष्ट्र भक्तों की टोली भारतिय जनता पार्टी है मित्रु करना तक की जनता ने ये तई करना है कि आने वाले दिनों में किस सरकार को चाहते एक और 25-30 सीटे प्राप्त करकर कॉंग्रेस की बहिसाकी के अधार पर सरकार चला कर एक परिवार के राज को करना तक पर धोपने वाले जेडी एसका सासर है एक और कॉंग्रेस पार्टी को यहाँ पर जब सरकार बनी तब दिल्ली के हुक्मरानों के ATM का काम करकर करना तक को घले तक ब्रस्टाचार में डुबोने वाली कॉंग्रेस पार्टी है इस जेडी एस और कॉंग्रेस आपको दो दल दिखाई पड़ते हैं मगर मैं समगर करना तक की जनता को कहने आया हूँ जेडी एस को दिया हुआ एक एक वोट अंट में कॉंग्रेस के ही काम में आने वाला है कॉंग्रेस को ही जिताने वाला है और दूसरी और भारतिय जनता पार्टी है नरेंडर मोदी जी के नित्रुतों में जिसने देश भर के अंदर चाहे गरीब हो दलीत हो आदिवासी हो किसान हो युवा हो महिला हो सब के विकास के लिए काम करकर आज देश को दुनिया का अथतंत्र बनाया है वो भारतिय जनता पार्टी है मित्रों आज मैं आपको कहने आया हूं कि अलग-अलग वादे दे रहे हैं मगर मैं आपको एक बात कहने आया हूं कि करनाटक का विकास भारत का विकास केवल और केवल भारतिय जनता पार्टी ही कर सकती है नरेंद्र मोधी जी ने गरीब कल्यान के लिए धेर सारी योधनाय लाए लगबग तीन करोड लोगों को घर देने का काम किया, बीजली देने का काम किया, 10 करोड लोगों को घर में सोचा ले दिया, 13 करोड लोगों को गेस का सिलिंडर गेस का चूला गर में दिया, 60 करोड लोगों को आईशमान भारत योधना के तहट 5 लाग तक का सारा खर्चा किसी भी विमारी का आज नरेंद्र मोधी सरकार दे रही है, मित्रोग। और धाई साल से कोरोना के बाद हर गरीब परिवार को हर फ्यक्ति हर मां पांच किलो अनाज फ्री ओप कोश्ट देने का काम ये भारतिय जनता पार्टी की सरकार ने किया है। मैं पूछना चाहता हूँ कॉंग्रेस पार्टी को जेडी एस को आपने गरीबों के लिए क्या किया है। किसी को एक पैसा देना पड़ा है क्या? जोर से बुले देना पड़ा है? उस वक्त ये दूरपा जी मुख्यमंत्री थे मोदी जी के नेत्रुत में करनाटक के हर घर के अंदर मुप्त में वैक्सिन पहुचाने का काम ये भारतिय जनता पार्टी की नरेंद्र मोदी सरकार न देकर इस सब को पूरे देश को कोरोना से सुरक्सीत करने का काम ये भारतिय जनता पार्टी की सरकार ने किया है मित्रो भारतिय जनता पार्टी ने सरकार के आने के बाद दो बार राष्ट्रपती बनाने का मोका आया पहली बार एक गरीब दलीत के बेटे स्रिमान रामनात कोवीजी को राष्ट्रपती बनाया और दूसरी बार एक अत्यंत गरीबी में से उपर आई हुई नेत्री स्रिमती ध्रवपदी मुर्मु जी को राष्ट्रपती बनाकर आदिवासियों का सनमान किया दलीत और आदिवासियों के लिए भारतिय जनता पार्टी ने धेर सारे काम किये हैं और मित्रो सबसे बड़ी बधाई करनाटक के नेताओं को और मुख्यमंत्री जी को देना चाहता हूँ कि महादाई के लिए भारतिय जनता पार्टी की गोवा सरकार को साथ में लेकर करनाटक की 85 धरती को महादाई का पानी देने के लिए मुख्यमंत्री जी ने बहुत बड़ा काम किया है मैं आज मेडम सोनिया गांधी को 2007 का उनका गोवा में दिया हुआ भासन याद कराना चाहता हूँ उन्होंने कहा था कि महादाई के पानी को करनाटक की और मोडने की अनुमती नहीं देंगे 2022 में कॉंग्रेस ने अपने घोशना पत्र के अंदर ये कहा था कि कॉंग्रेस पाटी सुनिसित करेगी कि करनाटक को महादाई की एक बूंद पानी न मिले मैं आज आपको कहने आया हूं मित्रो भारतिय जनता पाटी ने दोनों राज्यों के बीच में इतने पुराने जगडे का समाधान करकर महादाई का पानी करनाटक को देकर करनाटक के कई जिलों के किसानों के लिए बहुत बड़ा काम किया है मित्रो आज कॉंग्रेस पाटी यहाँ पर थी तब उत्तर करनाटक के लिए क्या किया ये भी मैं पूछना चाहता हूं भारतीय जन्ता पार्टी की डबल एंजिन सरकार ने 73 किलोमीटर लंबी धारवाड कित्तूर कित्तूर से बेलगावी रेलवे लाइन पर काम सुरू कर दिया है ग्रिन फिर रेलवे लाइन 927 करोड लगबग लगबग एक हजार करोड के खर्चे से बनेगी और धारवाड और बेलगाव के बीच के यात्रा का समय कम होकर सिर्फ एक घंटा बच जाएगा कित्तूर के अंदर एक हजार एकड में मेगा अउध्योगिक टाउंशिप बनेगी पचास हजार से ज्यादा लोगों को इससे रोजगारी मिलेगी और सिंचाई की सुवेदा करने के लिए स्रीचेन नहीं व्रूसभेंद्र लिप्ट इरिगेशन योधना भी बनाई जिससे बड़े 20 ताला भरकर 520 करोड कुप्य का खर्च इसमें होना वाला है बिल होंगल में संगोली राहनना के स्मृति में राहनना सैनिक स्कुल का निर्मान हमने पूरा कर दिया है और अब 23 चोईस के सेक्षनिक वर्ष में वहां से सेना के जवान निकलेंगे खानपूर के सोगाओं में प्रत्यक घर के पीने के पानी के लिए 500 करोड रुप्य की व्योस्ता भारतिये जनता पार्टी की सरकार ने की है मित्रो इसके अलावे नरेंद्र मोधी सरकार ने इस देश को सुरक्सित करने का काम किया है मुझे बताईए माता हो भाई हो बेन हो एक कस्मीर हमारा है या नहीं है जरा जोर से बोले है या नहीं है कस्मीर से धारा 370 हटनी चाहिए थी या नहीं हटनी चाहिए थी 70-70 साल से एक कॉंग्रेस पार्टी धारा 370 को जवालाल नहरू की ये भूल को गोदी में एक बच्चे की तरह खिलाती थी भारतिय जन्ता पार्टी के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदीजी ने 5 अगस्त 2019 को धारा 370 को हमेशा के लिए उखाड कर फैंक दिया और कस्मीर को हमेशा के लिए भारत के साथ जोड़ा ये कॉंग्रेस पार्टी ये जेडी एस वो कहते थे कि यहाँ पर कस्मीर में खुन की नद्या बेह जाएगी राहूल बाबा सिद्रा मया जी खुन की नद्या छोड़ो कंकर मारने की किसी की हिम्मत नहीं हुई है कंकर लगाने की हिम्मत नहीं हुई है भारतिय जन्ता पाटी ने आतंकवाज जो आए दिन देश भर में घटनाए करता था उससे देश को मुक्ति दिलाने का काम किया है समगर वीश्व में भारत के सन्मान को मोदी जिने आस्मान तक पहुचाने का काम किया है आज भारत जी ट्वेंटी की अध्यक्सता कर रहा है और दुनिया भर में भारत के प्रदानमंत्री क्या बोलते है इसको महत्व मिलता है और मित्रो मैं मानता हूं कि यह जो सन्मान हो रहा है वो देश के प्रदान मंत्री जी का नहीं हो रहा है इस अन्मान जो हो रहा है वो भारतिय जंता पार्टी का नहीं हो रहा है इस अन्मान जो हो रहा है कि तूर की जंता, बेलगाव की जंता और करनाटक की और भारत की 130 करोड की जंता का दुनिया में सन्मान हो रहा है मैं आप सभी को यही प्रातना करने आया हूँ, मोदी जी भारत के अर्थतंत्र को आगे बढ़ा रहे हैं, कॉंग्रेस पार्टी ग्यारवे स्थान पर छोड़ कर गई थी, इसको पांचवे स्थान पर लाने का काम भारतिय जनता पार्टी ने किया और इसके साथ साथ मोदी ज कोलर की इकोनोमी का लक्स रखा है, जो भी सिद्ध करने वाला है, और मित्रों ये काम अगर करना है, तो हमें सबसे पहले करना टक में भारतिय जनता पार्टी की सरकार लानी पड़ेगी, मुझे बताईए, इस जिले की 18 सिटों में से 16 सिटे भारतिय जनता पार्टी ने जि सिटा कर भारतिय जनता पार्टी की सरकार बनाएंगे क्या, जोर से बोलो बनाएंगे, कमल के निसान पर बटन दबाएंगे, मोदीजी के हाथ मजबूत करेंगे, मित्रो आने वाले चुनाव में एक वार मोदी जी पर भरोसा करकर पूर्ण भहुमत की सरकार बनाईए और करनाटक को समग्र देश में एक नमबर का राज्य बनाईए यही विनन्ती करने के लिए मैं आया था यह यात्रा लेकर हमारे कारेकता समग्र उत्तर करनाटक में घर घर घुमेंगे आप उनका समर्थन करिये और भारतिय जनता पार्टी की सरकार बनाने के लिए आप सहयोग दीजे यही विनन्ती करकर मेरी बात को समाप्त करता हूँ मेरे साथ दोनोव हाथ उठाकर उठाये दोनोव हाथ द्रड़ संकल्प की मुट्टी पींचे और प्रचन्द वाद से बोलिए बारत मता की बारत मता की वन दे वन दे वन दे वन दे झाल झाल